Everyone and welcome to my channel. और अपने आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे lawn tennis के बारे में, यानी lawn tennis से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आते हैं उनके बारे में हम अपने आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो अगर आप किसी भी एग्जाम की बात करें, चाहे वो UPTGT हो, DSSSB हो, NVS का एग्जाम हो, KVS का एग्जाम हो, हर तरह के एग्जाम में आप lawn tennis से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो मिल जाते हैं। तो अगर हम बात करें कि जो lawn tennis है वो शुरू कहाँ से हुआ था, तो lawn tennis जो मॉडर्न lawn tennis है उसकी शुरुआत हुई थी बर्मिंघम इंग्लैंड से। वहाँ पर जो है lawn tennis एक रिक्रिएशनल गेम की तरह खेला जाता था। उस वक्त उसकी कोई एसोसिएशन नहीं थी, कोई फेडरेशन नहीं थी, तो वो एज अ रिक्रिएशन गेम ही खेला जाता था। उसके बाद 1881 में सबसे पुराना जो है नेशनल ऑर्गेनाइजेशन, यानी जो भी टेनिस है उसकी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बनी थी 1881 में, जो जानी जाती है यूनाइटेड स्टेट टेनिस एसोसिएशन के नाम से, which is the oldest association in lawn tennis. उसके बाद 1881 में जो है यूएस मेंस चैंपियनशिप जो है वो शुरू हुई, जो कि अब यूएस ओपन के नाम से जाना जाता है। 1887 में यहाँ पर विमेंस चैंपियनशिप शुरू हुई। उसके बाद 1913 में जाके ITF बनी। ITF का पहले नाम था ILTF, मतलब इंटरनेशनल lawn tennis फेडरेशन, जिसका नाम बदलकर ITF रख दिया गया, यानी international tennis federation. So the thing which is important जो कि आपको याद रखना है वो सिर्फ इतना कि जो इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन है वो 1913 में बनी थी। उसके बाद बात करें कि जो टेनिस का कोर्ट होता है वो कैसा होता है, उसका मेजरमेंट क्या होता है। तो टेनिस कोर्ट की जो पूरी लंबाई और चौड़ाई होती है, यानी जो पूरी एरिया रिक्वायर्ड होती है वो होती है 120 feet by 60 feet. This is the total area which is required to make a ideal tennis court. ये एरिया जो है वो थोड़ी बहुत कम भी हो सकती है as per the availability, but जो इसका आइडियल डायमेंशन है वो है 120 फीट बाय 60 फीट। उसके बाद हम बात करें एक्चुअल टेनिस कोर्ट की, तो एक्चुअल टेनिस कोर्ट जो है वो होता है 78 फीट लंबा और 36 फीट चौड़ा। 78 बाय 36 फीट जो कोर्ट है ये डबल्स के लिए होता है। उसके बाद अगर बात करें सिंगल्स की, तो इसकी जो विड्थ है वो कम कर दी जाती है, वो 36 फीट से 9 फीट कम कर देते हैं, वो हो जाता है 27 फीट। यानी जो इसकी साइड लाइन है वहाँ से दोनों साइड 4.5 फीट इधर और 4.5 फीट इधर से कम कर दिया तो बचा वो 27 फीट। यानी जो सिंगल्स के लिए जो डिस्टेंस है या सिंगल्स के लिए जो विड्थ यूज होती है that is 27 feet, जबकि सिंगल्स के लिए जो डायमेंशन है वो है 78 फीट बाय 27 फीट। फिर इसके अंदर की बात करें तो यहाँ पर होती है एक सेंटर लाइन जो कि दोनों ही साइड से 39 फीट पे बनी होती है। 39 फीट इसलिए क्योंकि जो टोटल डिस्टेंस है या फिर टोटल लेंथ है वो है 78 फीट, आधा आधा करेंगे तो हो जाएगा 39 फीट। उसके बाद यहाँ पर जो सेंटर लाइन है वहाँ से एक लाइन बनी होती है जिसको हम कहते हैं सर्विस लाइन, जो कि सेंटर लाइन से 21 फीट डिस्टेंस पे होती है। उसके बाद यहाँ पर जो ये लाइन है इसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है।
एक को बोलते हैं एडवांटेज कोर्ट और दूसरे को बोलते हैं ड्यूस कोर्ट। और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस जो है, क्योंकि यहाँ पे टोटल डिस्टेंस होती है 27 फीट, तो यहाँ पर इसकी डिस्टेंस हो जाती है 13.5 फीट। उसके बाद क्योंकि यहाँ पे सेंटर लाइन से 21 फीट तो ये हो गया, तो बाकी बचे 18 फीट जो है वो ये लाइन हो गई। और जो लास्ट वाली लाइन है जिसे हम एंड लाइन कहते हैं, बट यहाँ पर इसको बेस लाइन कहा जाता है। So this is the base line. उसके बाद बेस लाइन से जो कि आउटर लाइन है वो होती है 21 फीट की डिस्टेंस पे, क्योंकि टोटल डायमेंशन जो है वो होता है 120 बाई 60 फीट का। और साइड लाइन पे जो डिस्टेंस होती है वो होती है 12 फीट। तो ये है basic dimension lawn tennis court के। फिर बात करें इसके नेट की, तो यहाँ पर दोनों ही साइड 3 फीट दूर पे जो नेट है उसके पोल्स लगे होते हैं और जो नेट है उसकी सेंटर में हाइट होती है 3 फीट। यानी जो नेट इस तरह से बांधा जाता है कि सेंटर पे उसकी हाइट जो है वो 3 फीट होगी। और जो नेट होता है उसमें सेंटर पे भी एक स्ट्रिप लगी होती है ताकि वहां से समझ में आ सके कि हाफ कोर्ट जो है वो कहाँ से डिवाइड हो रहा है। और बात करें विड्थ ऑफ लाइन की, तो यहाँ पर जितनी भी लाइंस होती हैं वो होती हैं 5 सेंटीमीटर की, बट यहाँ पर जो बेस लाइन होती है वो 10 सेंटीमीटर चौड़ी होती है। बाकी जितनी भी लाइंस है वो 5 सेंटीमीटर होती है। उसमें जो सेंटर लाइन है उसका 5 सेंटीमीटर होना मस्ट है, बाकी जो लाइंस है वो 5 सेंटीमीटर से थोड़ी कम हो सकती हैं। फिर बात करें कि यहाँ पर कौन कौन से इक्विपमेंट यूज़ होते हैं, तो टेनिस में रैकेट और बॉल दो ही इक्विपमेंट जो है वो बेसिकली यूज़ होते हैं। सो जो रैकेट है उसका डायमेंशन होता है 32 इंच लंबाई और उसकी विड्थ होती है 12.5 इंच। तो मैक्सिमम लेंथ जो है वो टेनिस रैकेट की होती है 32 इंच। फिर बात करें टेनिस बॉल की, तो ग्रीन या येलोइश कलर की जो बॉल है वो टेनिस में यूज़ की जाती है और उसका जो वेट है वो होता है 56.6 से 60 ग्राम। फिर हम बात करें कि यहाँ पर जो है स्कोरिंग किस तरह से होती है, यहाँ पे सर्विस कैसे होती है, तो यहाँ पर जो सर्विस है वो होती है लाइन के पीछे से। अगर हम इसकी स्कोरिंग की बात करें तो यहाँ पर बेस्ट ऑफ 3 या बेस्ट ऑफ 5 के मैचेस होते हैं। तो जब मैच शुरू होता है तो जो स्कोर्स होते हैं वो लव ऑल होते हैं या फिर 0-0 होते हैं। अगर कोई एक पॉइंट सिक्योर करता है तो that is 15-0। अगर वो दूसरा पॉइंट भी सिक्योर कर लेता है that is 30-0। अगर वो तीसरा पॉइंट भी बना लेता है that is 40-0। और अगर 40-0 बना लिया so that is the winner of the game. But अगर कंडीशन ऐसी है कि 40-40 दोनों को हो जाते हैं then it is called as deuce. यहाँ पर 40-40 पे ड्यूस होता है, लेकिन अगर 30-30 होंगे that is called as 30 all. यानी 40 के बाद जिसने भी दो कंसेक्यूटिव पॉइंट्स और ले लिए वो उस सेट को जीत जाता है। फिर बात करें lawn tennis के जो मेजर टूर्नामेंट्स होते हैं, जिन्हें हम ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट कहते हैं, जो कि हर साल होते हैं। सो 4 टूर्नामेंट्स हैं जो हर साल कराए जाते हैं। They are US Open, Wimbledon, French Open and Australian Open. Exam में इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा गया है कि ये जो टूर्नामेंट्स है वो स्टार्ट कब हुए या फिर वो किस तरह की सरफेस पे खेले जाते हैं, ये क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा गया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यूएस ओपन की, तो ये 1881 में शुरू हुआ, न्यूयॉर्क सिटी में खेला जाता है, ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है और ये अगस्त और सितंबर के महीने में होता है। फिर नेक्स्ट है हमारा विम्बलडन, that is 1877 में जो कि शुरू हुआ है, लंदन में खेला जाता है, ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है एंड जून जुलाई में जो है ये खेला जाता है। फिर जो फ्रेंच ओपन है वो 1891 में शुरू हुआ, पेरिस में खेला जाता है, वहां पर जो सरफेस है वो क्ले कोर्ट होता है और वो मई और जून में होता है। Then the Australian open जो है वो 1905 में शुरू हुआ, जो कि मेलबर्न में खेला जाता है, वहां पर जो सरफेस है वो हार्ड है एंड वो जनवरी और फेब में कराया जाता है। तो बहुत सारे जो प्लेयर हैं, प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर हैं जो कि टूर्नामेंट्स खेलते हैं, जैसे जो विमेन है उसमें जो मार्गरेट कोर्ट है उसने 24 बार ग्रैंड स्लैम जो है उसको जीता है। अगर हम मेंस में बात करें तो यहाँ पे राफेल नडाल, रोजर फेडरर और नोवाक तीनों के पास ही 20-20 बार तीनों ने ग्रैंड स्लैम को जीता है। नोवाक जो है उन्होंने अभी विंबलडन में रिसेंटली जो है 11 जुलाई को ये जीता है और उसके बाद उनके टोटल ग्रैंड स्लैम जो है वो 20 हो गए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स हैं जो कि कराए जाते हैं टेनिस। तो यहाँ पर जो टूर्नामेंट है वो मेन सिंगल होता है, वुमेन सिंगल होता है, डबल्स होता है और मिक्स डबल्स होता है। इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं वो ये कि टेनिस कोर्ट जो है उसका डायमेंशन क्या है, दूसरा जो टेनिस कोर्ट है वो किन किन सरफेसेस पे खेला जाता है, तीसरा किसी प्लेयर के बारे में पूछ लिया जाता है कि ये पर्टिकुलर प्लेयर जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करता है, एंड लास्टली जो पूछा जाता है वो इन ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स के बारे में कि जो टूर्नामेंट है वो टूर्नामेंट कौन सी पर्टिकुलर सरफेस पे खेला जाता है और वो शुरू कब हुआ था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि lawn tennis से एग्जाम में आते हैं।